Hello friends, good morning, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो सुबह का वक्त हो चुका है सात बज के चालीस मिनट को और अभी जस्ट बच्चों को मैं छोड़ के आई हूँ और चलती हूँ। पहले चाय बनाती हूँ। चाय बन गई है, बस पी मतलब बच्चों को जाने से पहले मैं बना दी थी और <clears throat> दी नहीं थी तो इनको भी दूँगी, मैं भी पीऊँगी। और फिर इसके बाद शुरू करते हैं घर का काम। ब्रेकफास्ट बनाना है, बच्चों को मैंने आलू फ्राई करके दे दिया था थोड़ा सा और थोड़ी सी रखी है सब्ज़ी अभी हल्की सी और थोड़ा सा मैं सोच रही हूँ कि अंडे भुजिया बना लेती हूँ। तो ब्रेकफास्ट के लिए हो जाएगा, साथ में है दही। और फिर इसके बाद शुरू करते हैं अपने घर का काम जो ये फैला हुआ है। यहाँ पास बिस्तर सोफ़ा हम लोगों ने बंद कर दिया है और नीचे डाल देते हैं क्योंकि टीवी वीवी देखते हैं तो ठंडी पड़ती है तो बिस्तर नीचे डालना पड़ता है <clears throat> बैठने के लिए। तो चलिए इसको समेटेंगे, दिन में हटा देती हूँ और रात में फिर डाल देते हैं बैठ उठ के। टीवी भी देखना ठंडी का टाइम है, फिर अपना अपने ही घर में तो है। तो चलिए चाय पीते हैं और इसके बाद फिर लगते हैं घर के जो काम है छोटे मोटे फटाफट से।
और इसके बाद दोपहर का टाइम है बारह बजे के आसपास का। तो नहा ली हूँ मैं, आज थोड़ा सा लेट हो गया, काम काफ़ी हो गया था। और इसके बाद ये जो तुलसी मैया के मतलब एक दिन पहले विवाह इनका पूजे, पूजा पाठ हुआ था, सॉरी। तो इनको ना आज यहाँ से हटा देती हूँ, जो भी प्रसाद चढ़ा था, श्रृंगार का सामान चढ़ाया था तो वो सब उतार लूँगी इनके पूजा पाठ करके और वहाँ से जहाँ मैंने अभी रखा था ना वहाँ से हटा के दूसरे स्थान में रख दूँगी। तो चलिए इनकी पूजा पाठ हो चुकी है, सारा सामान उतार लिया और अंदर के भगवान जी की पूजा पाठ हो गई है।
HELLO FRIENDS, गुड आफ्टरनून। तो अभी बारह बज गए हैं और अभी ही मैं जस्ट नहाई हूँ और आज सुबह से बिल्कुल भी वीडियो शूट नहीं, जैसे कि आप लोगों को वेलकम किया। इसके बाद ना पूरा घर का काम था पर वीडियो मेरी एक भी नहीं शूट हो पाई है। कुछ भी नहीं, कपड़े थे बहुत सारे, दो तीन राउंड के कपड़े धुले और झाड़ू पोछा और वीडियो मैं बना ही नहीं पाई आज। और अभी दोपहर का वक्त हो चुका है, बारह बज गए हैं और जो तुलसी माता का कल मैंने पूजा पाठ किया तो मैंने सब उतार लिया है प्रसाद, जो चुनरी थी और चूड़ियाँ वूड़ियाँ। अब चलती हूँ बनाने के लिए खाना। तो सबसे पहले मुझे बनाना है कढ़ी चावल। जैसे बताया कढ़ी चावल बनाना है और बर्तन मैं पहले दिखाती हूँ, इतने ज़्यादा सूचे हुए हैं कल ये और ये, क्योंकि बहुत सारा कल के बर्तन थोड़े बहुत रात के हो गए थे तो मैं अभी धुली हूँ। और अभी मेरे पास टाइम नहीं है ना, मैं सारे बर्तन एक साइड कर देती हूँ, टोकरी वाले बर्तन भी इधर ही रख दूँगी। और इसके पहले मैं फटाफट से चढ़ाती हूँ कढ़ी, क्योंकि कढ़ी पकने में टाइम लगता है और ऑफकोर्स लेट हो गए हैं, जल्दी जल्दी सब चीज़ कट करती हूँ। और इसी बीच फिर जब कढ़ी चढ़ा दूँगी चावल तो इसी बीच मैंने कपड़े बर्तन भी लगा लूँगी। तो चलिए आप लोग बने रहिए वीडियो में। पहले बाल बाँध लेती हूँ, नहीं तो खाने खाने में बाल ही मिलने वाले हैं और फिर बाल मिलेंगे तो ऑफकोर्स और भी बातें सुनने को मिलेंगी। तो चलिए आप लोग बने रहिए ब्लॉग में।
और इसके बाद फटाफट से ना मैं जैसे कि बताया कढ़ी बनाना है तो बर्तन मैंने एक साइड कर दिए हैं और पहले तो मैंने सोच रही थी कि मुनगे की कढ़ी बनाऊँगी, इनको मैंने भेजा भी था लाने के लिए कि अगर मिलेगा तो कहीं मिला ही नहीं मार्केट में तो उन्होंने फ़ोन किया यहाँ से कि मतलब यहाँ नहीं मिला, तब मैंने सोचा चलो अब मैं किसी और का कढ़ी बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर सारी चीज़ें मैंने निकाले, दही निकाल लिया है, लोटा में दही रखा हुआ था तो उसमें मैंने डाल दिया है बेसन, थोड़ा सा नमक, हल्दी, सारी चीज़ डाल के अच्छे से फेंट के और रख दूँगी इसको साइड में। और यहाँ पास थोड़ा सा मैंने दही जमा के रखी थी, कपड़ा ढक के रखी ताकि ना अच्छे से जम जाए। तो सुबह ही इसको मैंने जमाया था और अच्छे से भी जम गया है तो उसे मिक्स कर दिया, थोड़ा सा कम पड़ रहा था। इसके बाद मैं बना रही हूँ प्याज के पकौड़े तो प्याज के पकौड़े के बनाने वाली हूँ कढ़ी। तो यहाँ पास ना थोड़ा सा मैं बना लेती हूँ और क्योंकि दो चार ना ऐसे सब लोग खाली खा भी लेते हैं और साथ में ना कढ़ी में डालने के लिए भी हो जाएगी। तो चलिए फटाफट से इसको हम बना लेते हैं और यहाँ पास कढ़ी अच्छे से उबलने लगी है, तड़का मैंने लगा दिया, पकौड़े बन चुके थे और इसके बाद डाल दिया है पकौड़े क्योंकि इनको भी थोड़ा सा ना पकने में टाइम लगेगा साथ में ना कढ़ी में मिक्स होने के लिए। तो चलिए इसको पाँच मिनट के लिए और ढक देते हैं। तो कढ़ी बन के ना रेडी हो चुकी है, जैसे देख सकते हैं कि बहुत अच्छी बनी थी। थोड़ा सा टाइम लगता है कढ़ी पकने में, मगर कढ़ी टेस्टी बनती है, अच्छे से पक जाए तो।
गुड इवनिंग तो अभी शाम का वक्त हो चुका है छः बजने वाले हैं और अभी मैं आ गई kitchen में बनाने वाली हूँ खाना। अभी बनाने वाली नहीं हूँ, कुछ तैयारी कर, करती हूँ बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैं बनाऊँगी लिट्टी और चोखा आज बनाना है। तो उससे पहले मैंने निकाल लिया है यहाँ पास एक बैगन, चार टमाटर और इधर भी कुछ है सब्ज़ी, देखती हूँ क्या बनाऊँगी। फ़िलहाल तो मैंने निकाल लिया है। और ये सत्तू है और साथ में अभी इस मिर्ची हो गई, अदरक हो गया, नींबू हो गया, सरसों का तेल, ये सारी चीज़ें निकाल ली हैं। तो चलिए आज बनाने वाली हूँ सत्तू लिट्टी और चोखा। तो दो तीन प्रकार से लिट्टी बनाने वाली हूँ। कुछ तो जो पराठे के शेप में मैं हमेशा बनाती हूँ, बच्चों को पसंद आती है वो। उससे पहले ना ये सारे बैगन वैगन मैं रख देती हूँ भुनने के लिए कि थोड़ा थोड़ा काम होता रहेगा। और लिट्टियाँ अभी नहीं बनाऊँगी, बाकी उसका जो सत्तू का है, इसमें सभी चीज़ मिक्स करके रेडी करके आटा लगा के रख दूँगी। और वो फिर गरम गरम बनेगी जब खाना खाने का टाइम होगा, उससे पहले जो भी बाकी की चीज़ें हैं वो मैं कर लेती हूँ। तो चलिए, और दूध भी आ गया है तो उसको भी रख देते हैं पकने के लिए। और आप लोग बने रहिए वीडियो में, मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद।
और इसके बाद बैगन में मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया था, साथ ही साथ ना लहसुन दो चार मैंने बैगन में ही डाल दिया कि साथ ही साथ में भून मतलब भुन जाएँगी। और टमाटर भी रख दिया। इसके बाद सारा सामान मैंने रेडी कर लिया है लिट्टी के लिए। तो यहाँ पर सरसों का तेल, नींबू जितनी सारी चीज़ें चाहिए हो, सत्तू सत्तू जितना चाहिए तो उतना मैं निकाल लेती हूँ और फिर सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो मतलब जितनी क्वान्टिटी में मुझे बनाना है और यहाँ पास साथ ही साथ ना भरता भी भुन गया था तो उसको भी छील के रख लेती हूँ। दो और मैंने मिर्ची भी भून ली है इसमें डालने के लिए। तो चलिए इसको सिंपल ही बनाने वाले, तड़का लगा के नहीं बनाने वाली हूँ, सिंपल सा ही इसको मिक्स करके सारा नमक सरसों का तेल, मिर्च, लहसुन, ये सारी चीज़ें मैं ऐड कर दूँगी।
तो चलिए लहसुन भी छील के रख लेते हैं, जो अच्छे से भुन गई है और लहसुन का टेस्ट भी ना ऐसे भुनने में अच्छा आता है और थोड़ा सा टेस्टी ही रहता है। तो चलिए लहसुन भी छील लिया, भरता छिल गया है। अब इसको ना फटाफट से बना लेते धनिया की पत्ती भी मैंने कट कर ली है, साथ में मिर्ची भी बारीक कट कर ली हूँ। मिर्ची मैं फ़िलहाल ना आधी ऐड करूँगी, आधी रख दूँगी कि बच्चे भी खाएँगे। और यहाँ पर चोखा बन गया है, बस इसको ढक देते हैं और चलते हैं दूसरी तैयारी तब तक करते। एक टमाटर मैंने छोड़ दिया है क्योंकि बच्चों को ना किसी को अगर खाली खाना हुआ तो वो खाएँगे। और यहाँ पास मैं बना रही हूँ छोटी छोटी लोई ली हूँ और जो लिट्टी वाला है इसमें वो मैंने फिल कर दिया है। और थोड़ा सा अलग प्रकार की बनाने वाली हूँ लिट्टी। इस बार पराठे वाले भी बनेंगे और साथ में थोड़ा सा डिफरेंट भी बनाने वाली हूँ। तो ऐसे सब में भर के गोल गोल बना लेना, जैसे आग में हम सेकते हैं ना, वैसे आग यहाँ है नहीं नहीं तो आग में ना बहुत अच्छे से सेकता है। तो चलिए सारे में मैं फटाफट से भर लेती हूँ और एक पैन मैंने रख दिया है गैस में और उसी में मैं इस आज इस बार ना बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पास सारी बन चुकी हैं जितने भी मुझे बनानी थी, क्योंकि अभी ये गरम गरम बनाएँगे, अगर अच्छी लगी तो फिर और बनाऊँगी। तो यहाँ पास मैंने रख दिया है एक पैन और इसको ना ढक दूँगी, एक मतलब कवर कर दूँगी इसको और बीच बीच में चलाती रहूँगी मतलब इनको जले ना, ऐसे देख सकते हैं ना कि बहुत अच्छी बनी थी और इनमें लास्ट में मैंने घी ऐड कर दिया था तो घी से एकदम फ्राई हो गई थी और बहुत टेस्टी बनी थी, बच्चों की भी बहुत पसंद आई। इसके बाद थोड़े दो चार मैं पराठे वाले जो लिट्टी बनाती हूँ ना, उनको भी बना लेती हूँ और फटाफट से और करीब बच्चे खाने बैठ गए थे और जो मैंने पैन में बनाई है ना, वो बहुत सुंदर बनी थी, उनका टेस्ट ही अलग था। पैन में सेकने के बाद मैंने घी लगा दिया। घी में आप चाहे तो ना, जिसमें थोड़ा सा गैस की आँच भी अलग से दिखा सकते हैं, पर और इसके बाद खाना पीना हम सबका हो चुका है, थोड़ा बहुत खाना बच गया है तो वो मैं यहाँ निकाल के ना सब चीज़ फ्रिज में रख दूँगी। और फिर फटाफट से ना kitchen कर लेती हूँ क्लीन, क्योंकि दो दिन से ना मैं खाना पीना खाने के बाद बर्तन छोड़ देती हूँ थी मतलब थोड़े बहुत धुल लेती थी, जब बड़े बड़े बर्तन हैं, लास्ट में दूध वूध के बर्तन रह जाते थे तो सुबह ना फिर बहुत ज़्यादा काम हो जाता है और बर्तन रहते हैं ना तो बहुत ज़्यादा एडिक लगता था। मैं आज ना kitchen उचन सब साफ़ करके बर्तन वर्तन कुछ भी नहीं छोड़ने वाली, क्योंकि सुबह ना ठंडी भी पड़ती है और उठने का मन भी नहीं करता और फिर उठ जल्दी जल्दी उठो, बर्तन धो लो, लंच वंच बनाने के लिए ना फिर लेट हो जाते हैं। तो इसीलिए आज मैं रात में ही दस मिनट लगा के और बर्तन धुल लूँगी, साथ में दूध एक बार पका के रख देती हूँ ताकि ख़राब ना हो। वैसे भी ठंडी में इतना दूध ख़राब होता नहीं है, आप एक दो बार पका दो तो पूरा दिन चलता है। इसके बाद इन्होंने माइक्रोवेव में भी थोड़ा सा दो चार लिट्टियाँ पकाई थी, तो इसको भी अच्छे से ना साफ़ कर देती हूँ, क्योंकि अगर गंदा रहेगा तो फिर कॉकरोच फैल जाते हैं। तो अच्छे से मैंने साफ़ कर दिया है और इसको कर देते हैं बंद। इधर का काम मेरा होता है ख़त्म और बर्तन भी मैंने समेट दिए हैं और थोड़ा सा इंडक्शन उंडक्शन सब पोंछ पाछ के एक बार साफ़ कर देती हूँ। एक साइड से kitchen को साफ़ करते चलते हैं।
और दूध अभी नहीं पका, थोड़ा सा पक जाए और जो बड़ा बड़ा कचरा है ना वो झाड़ देती झाड़ दूँगी। और गैस ज़्यादा गंदी आज नहीं थी क्योंकि सब्ज़ी भाजी इतना ज़्यादा कुछ बना नहीं, लिट्टी चोखा बना, खासकर गंदी नहीं हुई थी, इसलिए मैं एक कपड़े से ही साफ़ कर दूँगी उसको मतलब साफ़ नहीं करूँगी पानी से, इसे एक कपड़ा से साफ़ पोंछ दूँगी गीले कपड़े से। तो चलिए दूध पक गया है, अब सुबह की भी तैयारी कर देते हैं कि सुबह कुछ कल मुझे ना कुछ ज़्यादा ही बना कर देना है कुछ अलग से तो उसके लिए तैयारी करके मैं रख देती हूँ। तो आलू मैंने धुल के रख दिया है पहले ही, क्योंकि उनको बॉयल करने के लिए जैसे उठूँगी ना बॉयल करने के लिए रख दूँगी। और इनका जो जम गई हैं इनको मैं बाद में छुड़ा दूँगी। तो चलिए इधर मैंने आलू धुलाई करके रख दिया है। दूसरे साइड मुझे प्याज, शिमला मिर्च, गाजर जितनी चीज़ चाहिए ना सारी मैंने अलग निकाल के टोकरी में रख दी है। तो सुबह की तैयारी हो चुकी है। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो को लाइक करके।